सो हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको शो करने वाला हूँ कि आप यहाँ पे Xiaomi 14 1.0.14.0 Europe stable update के सिस्टम एप्लीकेशंस को अपने स्मार्टफोन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। सो यहाँ पे सबसे पहली एप्लीकेशन हमारी आ जाती है HyperOS का SystemUI Plugin, जिसका वर्जन 15.0.2.2.2 हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और आप इसको अपने रिस्क पे ही यहाँ पे ट्राई करना, क्योंकि इसको इंस्टॉल करने के बाद कुछ फ़ोन्स यहाँ पे बूट नहीं हो पाते और उनको फैक्ट्री रीसेट यहाँ पे करना होता है। सो इसको आप अपने हिसाब से ही इंस्टॉल करना। मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि आप इसको यहाँ पे बिल्कुल भी इंस्टॉल मत करना, क्योंकि ये केवल हाई एंड स्मार्टफोन्स में ही मैनुअली इंस्टॉल होता है और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट वर्किंग होता है। और इसी के साथ अगली एप्लीकेशन है हमारी यहाँ पे File Manager, और इसका stable version V one two three zero six three one हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और इसमें भी हमें कोई भी न्यू फीचर अभी तक देखने के लिए नहीं मिला है। और इसी के साथ अगली एप्लीकेशन है Security, और इसका वर्जन 8.8.0 हमें देखने के लिए मिल जाता है। और इन फ्यूचर आपको HyperOS global security application में एआई के फीचर्स भी यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि हमें चाइना में देखने के लिए मिल चुकी हैं। सो एआई के फीचर्स के लिए क्या आप एक्साइटेड हैं? Comment now and subscribe now. और इसी के साथ अगली एप्लीकेशन है हमारी Gallery, और यहाँ पे Gallery एआई के फीचर्स ग्लोबल रोम में तो यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे अमेजिंग होने वाले हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे ब्रांड न्यू फीचर्स के सपोर्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। सो जब भी वो रोल आउट किए जाएंगे इनके रिगार्डिंग मैं लॉन्ग वीडियो क्रिएट कर दूंगा। आपको सिंपली मेरा चैनल Subscribe करना है और ज्वाइन करना है Telegram channel to know the more information. और अगली एप्लीकेशन है यहाँ पे हमारी AOD। सो यहाँ पे Xiaomi ने HyperOS में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑलरेडी अपडेटेड कर दिया है, जो यहाँ पे लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशंस के साथ पूरी तरीके से हमें ब्रांड न्यू एनिमेशंस के सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड करता है। सो इसमें भी आपको वही सेम एनिमेशंस के सपोर्ट देखने के लिए मिलते हैं। अगली एप्लीकेशन है यहाँ पे हमारी Settings, इसमें हमारा कुछ भी चेंजेस अभी तक नहीं किए गए। Mi Share, इसमें भी आपका कुछ भी ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं किए गए हैं। वॉलपेपर में भी आपको ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं मिलते, बस आपको यहाँ पे लाइव वॉलपेपर्स के भी सपोर्ट देखने के लिए मिल जाते हैं। और Mi Notes application में भी आपको ज़्यादा बड़े चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलते, हालांकि आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई भी एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। और यहाँ पे Weather एप्लीकेशन में आपको न्यू एनिमेशंस देखने के लिए मिलती हैं, जो यहाँ पे HyperOS के साथ यहाँ पे ऑफिशियली लॉन्च की गई थी। और Mi Clock में भी आपको ज़्यादा बड़े चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलते हैं।
सो, यहाँ पे एम आई Clock के बाद हमारा एप्लीकेशन आता है Compass. इसको भी आप अपडेट कर सकते हैं क्योंकि ये कुछ छोटे मोटे एप्लीकेशन है जिनमें आपको केवल ऑप्टिमाइजेशन ही यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं, जैसे कि Compass के बाद आपका calculator and many more. So आप यहाँ पे इन सारी एप्लीकेशंस को मैनुअली इंस्टॉल कर सकते हैं, केवल SystemUI Plugin को छोड़ करके आपको किसी भी एप्लीकेशन में कोई भी एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। और आपको इन फ्यूचर इन सारी सिस्टम एप्लीकेशंस में एआई के फीचर्स यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं। So are you excited for the HyperOS global AI features? Comment now and subscribe now to know the more information related to the latest Xiaomi HyperOS.